हेलो दोस्तों, मैं aatif khan स्वागत करता हूं फिर से आपका एक नई वीडियो के अंदर। और इस वीडियो के अंदर मैं आपको छः पॉइंट्स ऐसे शेयर करने वाला हूं, जिन छः पॉइंट्स को अगर आप करोगे तो आप अपनी लाइफ के अंदर लोगों के नज़रों में आप कूल नहीं बल्कि वो दिखने वाले हो। जी हाँ, जो आप सोच रहे हो वही दिखने वाले हो। तो अगर आप ये मिस्टेक करोगे या ये चीज़ें आप अपनी लाइफ में कर रहे हो या इनफैक्ट करने की सोच रहे हो तो आप कूल तो बिल्कुल नहीं दिखोगे। इस चीज़ को मैं अभी क्लियर कर दूंगा इस वीडियो के अंदर, तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखना ताकि जो गलतियां आप कर रहे थे वो गलतियां अभी आप ना करो, या फिर अगर आप सोच रहे थे करने का तो वो भी आप बिल्कुल नहीं करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। देखो, मेरा मकसद क्या है? मेरा मकसद ये है कि आप कहीं से भी निकलो तो आप शाइन करने चाहिए, आपकी पर्सनालिटी अलग होनी चाहिए। आप उन बेवकूफ़ों की तरह रले मिले नहीं होने चाहिए जो ये छोटी-छोटी गलतियां जो मैं बताने वाला हूं वो करते हैं और सोचते हैं मैं बहुत ज़्यादा कूल लग रहा हूं। पहली चीज़ जो लोग करते हैं वो है ओवर स्पीडिंग या फिर रेस ड्राइविंग। वो इतनी स्पीड में बाइक चलाएंगे या कार चलाएंगे, सोचेंगे अरे मैं स्पीड में चल रहा हूँ ना, लड़कियाँ मेरे आसपास देखेंगी तो इम्प्रेस हो जाएंगी या कोई फलाना देखेगा तो इम्प्रेस हो जाएगा। बट फैक्ट ये नहीं है। फैक्ट ये है जो लोग ओवर स्पीडिंग करते हैं, जो लोग जल्दबाजी में गाड़ी चलाते हैं ना, रैश ड्राइविंग करते हैं, उन लोगों को जो समाज है, जो दुनिया है, वो अलग ही निगाह से देखती है। अलग निगाह से बोले तो वो अजीब निगाह से कि यार ये कैसा पर्सन है, इसको गाड़ी चलाना नहीं आता, कैसे, अ, अपने शहर से निकलना होता है, कैसे मोहल्ले से निकलना होता है, इस चीज़ को यही नहीं पता। तो ये गलती जो हम बार-बार रिपीट करते हैं, ओवर स्पीडिंग करते हैं, ठीक है, अपनी बाइक को, अपनी कार को, इ-, उसकी जो भी स्पीड है उससे भी लिमिटलेस हो जाते हैं हम लोग। हम लोग सोचते हैं कि हमारी जो कार है या हमारी जो बाइक है, अगर हम स्पीड चलेंगे तो हम बहुत ज़्यादा कूल दिखेंगे। बट सच बताऊं तो आप कूल नहीं दिखते, उल्टा लोग आपको मन ही मन गालियाँ देते होंगे। मुंह पे बस एक आध जो दो जो आपके दोस्त साथ रहते होंगे वही आपकी तारीफ़ कर दे तो कर दे, बाकी कोई भी आपकी तारीफ़ नहीं करेगा कि यार ओवर स्पीडिंग करना अच्छा है, क्योंकि ये चीज़ सरासर गलत है। सपोज करो ओवर स्पीडिंग की आपने, ठीक है, अब अगर बाय चांस, वैसे ना हो ऐसा किसी के साथ, बाय चांस आपका रोड एक्सीडेंट हो जाए, बाय चांस किसी को नुकसान पहुंच जाए आपकी वजह से, तो वो कहीं ना कहीं तो आपका ही लॉस हुआ ना। तो ओवर स्पीडिंग करने की क्या ज़रूरत है, हम आराम से चलेंगे जिस तरह से सभी लोग चलते हैं और सेफ पहुंचेंगे अपनी डेस्टिनेशन तक। तो इस तरह की ओवर स्पीडिंग बिल्कुल नहीं करनी, रैश ड्राइविंग बिल्कुल नहीं करनी आपको। उसके बाद दूसरी चीज़ जो लोग क्या करते हैं, फेक अकाउंट्स बना लेते हैं सोशल मीडिया के ऊपर। हाँ जी हाँ, हो सकता है आप में से भी कई सारे लोगों ने फेक अकाउंट बनाया हो या फिर बनाकर अभी भी चला रहे हो, लेकिन अगर आप ऐसी ये चीज़ कर रहे हो तो अगर किसी को नहीं पता है तब, तब तक तो ठीक है, आपको मज़े आ रहे हैं, लेकिन अगर किसी को पता चल जाए ना तो आपकी जो भी इमेज है ना आपकी, वो ख़त्म।
लोग लड़की बन बनकर लड़कों को इम्प्रेस करते हैं। इनफैक्ट अपने ही दोस्तों को बेवकूफ़ बनाने में लगे रहते हैं। वो सोचते हैं कि यार मेरा टाइम पास हो जाएगा, किसी को भी गाली दे देता हूँ इस अकाउंट से, मुझे तो कोई पहचानेगा नहीं। तो ये चीज़ करना इतनी गलत है ना, इतना एक तो देखो सबसे पहले अपना आप टाइम वेस्ट कर रहे हो, उसके बाद आप सामने वाले के इमोशन से, ईगो से खेल रहे हो। तो ये चीज़ आप रोक दो अगर कर रहे हो तो, अगर नहीं कर रहे हो तो अच्छी बात है। तीसरी चीज़, हुक्का एंड स्मोकिंग। तो स्मोकिंग ना आज की डेट में इतनी ज़्यादा यूथ के अंदर आ चुका है, खास करके जो आज 20 साल 21 साल तक की यूथ है, उन लोगों के अंदर स्मोकिंग, हुक्का, बीड़ी, सिगरेट बहुत मात्रा में आ चुका है, बहुत बहुत ही ज़्यादा मात्रा में आ चुका है। तो ये जो आप देखो स्मोकिंग कर, कर रहे हो तो आप पब्लिक प्लेस में बिल्कुल ना करो, और ये चीज़ गलत भी है, ठीक है। लेकिन हम लोग पब्लिक प्लेस में तो करते ही करते हैं, और साथ के साथ सोशल मीडिया के ऊपर उसकी फ़ोटोज़ खींचकर, वीडियोज़ खींचकर डालते हैं। किसको देखकर? किसी एक्ट्रेस को देखकर या किसी एक्टर को देखकर। भाई साहब, जिसकी आप फोटो देखकर इन्फ्लुएंस हो रहे हैं ना, जिसकी आप फोटो देखकर बोल रहे हैं कि हाँ मैं भी ऐसे ही करूंगा, उन लोगों को सच बताऊं तो पैसे मिलते हैं, पैसे मिलते हैं ब्रांड को प्रमोट करने के। क्या आपको ऐसा मिल रहा है? जवाब आएगा नहीं। तो क्या ज़रूरत है अपने आप को नशेड़ी दिखाने की सोशल मीडिया के ऊपर? तो नशेड़ी बिल्कुल ना दिखा दिखाएं। हुक्का डाल, हुक्का पीते हुए, सिगरेट पीते हुए, बीड़ी पीते हुए, इस तरह की फ़ोटो आप सोशल मीडिया के ऊपर ना अपलोड करें, क्योंकि वो आपकी कहीं ना कहीं इमेज जो है वो डाउन कर देती है, आपको लोगों की नज़रों में नशेड़ी दिखा देती है। तो वो चीज़ आपको नहीं करनी है। उसके बाद अभी कोविड का दौर चल रहा है, बहुत सारे लोगों को देखा है मैंने, मास्क जो है ना वो यहाँ लगेगा या फिर यहाँ लगेगा। मास्क मतलब पहने हैं दिखाने के लिए, लेकिन मास्क पहना कैसे जाता वही नहीं पता, या पता है तो बोलते हैं कि मुझे क्या ज़रूरत है, मैं तो अभी फिट हूँ, मुझे थोड़े कोविड हो सकता है, मुझे थोड़े कोरोना हो सकता है। भाई साहब, मैं खुद इन्फेक्टेड रह चुका हूँ कोविड से, और मुझे पता है जब कोविड होता है ना तब कैसा फील होता है। खैर उस टॉपिक पे मैं नहीं जाना चाहूँगा, लेकिन आप लोगों को मास्क जो है वो ढंग से पहनना है, पूरी नाक और मुंह ढके होने चाहिए, खास करके आप पब्लिक प्लेस में निकलते हो तब। भले ही आपने वैक्सीन लगा ली है, लेकिन आपको मास्क और सैनिटाइज़र अभी भी साथ में अपने रखना है जब भी आप घर से बाहर निकलो तो। उसके बाद फिर मैंने काफ़ी सारे लोगों को देखा क्या है कि बहुत सारे लोग जो बात करते हैं, इनफैक्ट दोस्तों में बात करते हैं, फ़ोन पर बात करते हैं, तो वो हर बात में एम सी बी सी, मतलब हर चीज़ में गालियाँ, गाली से ही बात करते हैं वो लोग। भाई साहब, अगर आप गालियाँ देकर बात करते हो ना, चाहे कोई भी हो, आप बड़े हो, अगर बड़े हो तब तो बिल्कुल ही आप ख़त्म हो। अगर आपकी एज अभी स्टार्ट ही हुई है, आप अपनी डेली लाइफ में नए नए लोगों से मिल रहे हो, तो ये गाली शब्द ना, ये गालियाँ जो आप देते हो, ये अपनी वोकेबलरी में से निकाल दो। आपकी वोकेबलरी जो आपकी ज़बान है ना, उसको आप एकदम साफ रखो, ताकि लोग आपसे इम्प्रेस हो जाएं। आप, आप सच बताओ ना, आप कौन से लोगों से ज़्यादा इंप्रेस होते हो? वैसे लोगों से जो आपको गालियां देकर बात करते हैं, या फिर वैसे लोगों को जो, जो आपको जी कर कर बात करते हैं?
जवाब कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा इसका आप, कि आप किन लोगों से ज़्यादा इंप्रेस होते हैं। तो अगर आप गालियाँ देते हैं तो छोड़ दीजिए इसको, या फिर अगर देने का सोच रहे थे किसी से इन्फ्लुएंस होकर, किसी यूट्यूबर से या फिर किसी फ्रेंड से, तो वो आप रोक दीजिए, क्योंकि ये कहीं ना कहीं आपका इंप्रेशन, कहीं ना कहीं आपकी वैल्यू ख़त्म कर देगा। उसके बाद नेक्स्ट चीज़ आती है ईएमआई। मेरी इनकम पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार रुपये इनकम है और मैं खरीद लेता हूँ आईफोन ईएमआई के बदौलत कि हाँ छः हज़ार की ईएमआई चलेगी, पाँच हज़ार की ईएमआई चलेगी, मैं तो कमा रहा हूँ बीस हज़ार रुपये, आराम से मैं दे दूंगा ईएमआई। तो अगर आप भी ऐसा कर रहे हो सिर्फ ये सोचकर कि मेरे फ्रेंड्स के पास आईफोन है और मेरे पास नहीं है, तो आप कहीं ना कहीं लैग कर जाओगे। तो आपको ये चीज़ नहीं करनी है। अगर आपके पास इनकम नहीं है, इनकम सोर्स वैसी नहीं है, तो आप ईएमआई और कर्जे के अंदर मत डूबो, क्योंकि ये कहीं ना कहीं आपके ऊपर प्रेशर डालता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। और अगर आपने ये सब चीज़ें सुन रखी थी और अगर अम-, अमल नहीं कर रहे हैं तो इस पर आप अमल करना शुरू कीजिए, और अगर नहीं सुनी थी तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह की वीडियो हम लोग इस चैनल पर लगातार अपलोड कर रहे हैं, तो आपसे ये वीडियो मिस ना हो। मैं मिलता हूँ आपसे किसी अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय। और।